हेलो प्यारे बच्चों, तो देखिए आज Exercise 3.3 शुरू कर रहे हैं। चैप्टर हमारा 3 यानी Understanding Quadrilaterals चल रहा था, ठीक है। तो इसका देखिए क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। अच्छा, जैसा कि आपको पता ही है कि हम इस चैनल पे maths class 8 का कंप्लीट सिलेबस कर रहे हैं, तो अगर 3.3 से पहले अगर किसी को कोई डाउट है तो आप हमारी प्ले लिस्ट में चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए question number 1, given a parallelogram A B C D. देखो ये एक पैरेललोग्राम दे रखा है A B C D. Complete each statement along with the definition और प्रॉपर्टी यूज्ड। तो देखिए ये एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि पैरेललोग्राम होता क्या है। तो देखिए पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी होती है कि अपोजिट साइड हमेशा इक्वल होंगे, यानी A B equal to C D होगा। ऐसे ही अगर ए डी है तो यहाँ मैं अगर दो लाइन खींचता हूँ तो ए डी इक्वल टू होगा बी सी के बराबर। उसी तरह से ये अपोजिट एंगल यानी बी का अपोजिट एंगल होगा डी, यानी ये एंगल डी इक्वल टू होगा एंगल बी, ठीक है। ये सब प्रॉपर्टी पैरेललोग्राम की होती है। और पैरेललोग्राम क्या होता है? पैरेललोग्राम एक वो क्लोज्ड फिगर है या पैरेललोग्राम एक वो क्वाड्रिलेटरल है जिसकी opposite side parallel and equal होती हैं। तो यहाँ से ए डी हमारा बी सी के इक्वल आ गया, ए बी हमारा डी सी के इक्वल आ गया, और ये अपोजिट एंगल यानी angle B equal to angle D आ गया। और उसी तरह से ये एंगल ए, ठीक है, एंगल ए हमारा एंगल सी के इक्वल आ जाता है, ठीक है। एक बात और कि पैरेललोग्राम में या फिर किसी भी एक, एक फिगर में जिसमें दो लाइन पैरेलल होती हैं तो उनके अंदर के एंगल का सम एक साइड के, जैसे एंगल डी है और ये एंगल ए है, इन दोनों का सम होगा हमारा 180 डिग्री, ठीक है। तो ये तो थी पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज़, ठीक है। इसके डायगोनल जैसे ए सी डायगोनल है, दूसरा बी डी डायगोनल है, ये आपस में, ये जो डायगोनल है ये आपस में ओ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि ए ओ इक्वल टू ओ सी होगा और D O equal to O B होगा, ठीक है। तो ये सब प्रॉपर्टी थी पैरेललोग्राम की। अब जरा देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा है। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा ए डी इक्वल टू, तो देखो ए डी हमारा किसके इक्वल होगा, ए डी, तो ए डी इक्वल टू होगा हमारा बी सी के। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था अभी कि एक पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड हमेशा इक्वल रहती है, ठीक है। तो A D equal to B C, reason अगर आपको लिखना हो तो क्या लिखेंगे, opposite sides of parallelogram are always equal, ठीक है। Next angle D C B equal to angle D C B, ये एंगल तो मैंने आपको बताया था कि पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो एंगल डी सी बी ये है, तो डी सी बी का अपोजिट एंगल हुआ ये, यानी एंगल डी ए बी, क्या लिखेंगे, एंगल डी ए बी। अच्छा, डी ए बी को हम एक और नाम से दे सकते हैं, डी ए बी। आप हमेशा ध्यान रखना जब भी एंगल लिखते हैं ना तो बीच वाला जो एक नंबर होता है ना, जैसे डी और बी के बीच में ए है तो एंगल ए पर बनेगा, तो एंगल ए पर बन रहा है तो इसको हम डी ए बी ना पढ़ के बी ए डी वो भी पढ़ सकते हैं, और दोनों का मतलब एक ही है। तो एंगल डी ए बी को, डी ए बी को हम एंगल बी ए डी भी लिख सकते हैं, दोनों सेम है, दोनों का मतलब सेम है। देखो दोनों में ए एंगल बीच में आ रहा है, यहाँ भी ए बीच में आ रहा है, तो ये दोनों एंगल इसी एंगल को दर्शा रहे हैं, ठीक है।
ओ सी इक्वल टू पूछा है तो ओ सी, तो ओ सी इक्वल टू क्या हुआ, ए ओ। क्यों? मैंने बताया था कि diagonal of a parallelogram bisect each other, A O equal to O C होगा, D O equal to O B होगा, ठीक है। ये जो दोनों डायगोनल है ना, ये आपस में बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ओ सी इक्वल टू क्या होगा, O A, O C equal to O A. अब पूछा है measure of angle D A B plus measure of, देखो ये एम का मतलब मेजर, तो measure of angle D A B plus measure of angle C D A, तो डी ए बी यानी ये angle plus angle C D A, C D A, तो सी डी ए का मतलब एंगल हमारा डी पर बनेगा, डी ए बी का मतलब एंगल हमारा ए पर बनेगा, एंगल हमारा ए पर, ठीक है। तो ये दोनों एंगल का सम, मैंने आपको बताया था जब दो लाइन पैरेलल होती हैं पैरेललोग्राम में, तो ये लाइन और ये लाइन पैरेलल होंगी, तो इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच में जो एंगल का सम होता है वो हमेशा 180 डिग्री होगा, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। कभी भी दो पैरेलल लाइन होंगी, जैसे फिलहाल तो ये वाली की अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन पूछा था, अगर ये पूछा जाए आपसे कि ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है तो angle D plus angle C ये भी कितना होगा 180 degree, angle A plus angle B ये भी कितना होगा 180 डिग्री, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर वन हमारा हो गया।